नमस्कार बहुत सोए अगत आपको Special Report में मैं हूँ आपके साज रूति शेवास्टो वास्तो सबसे पहले Special Report में बात इस्राइल पर हमले की क्योंकि इस्राइल पर ऐसा हमला हुआ है जो 7 अक्टूबर के बाद नहीं हुआ था हिजबुला ने इस्राइल के दूसरे सबसे बड़े शहर पर 100 राकट दागे हैलत की बाद तो ये है कि इस्राइल का आरें डोन इन राकेट्स को रोकने में फेल साबित हुआ और फिर जमीन पर जो तबाही मची उसे देखकर नतनियाहू भी हैरान रह गए देखे रपोर्ट इस्राइल में ये काला रविवार है साथ अक्तूबर 2023 के बाद इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है मिजाइल अटाक हुआ है, रॉकेट अटाक हुआ है ऐसे वीडियो इस्राइल में वाइरल हो रहे हैं जिन पर हेजबुला की छाप लगी हुई है एक साथ इतने हमलों को देखकर नेतन याहु और उनके वार क्याबिनेट में खलबली मच गई है क्योंकि हिजबुला ने इस्राइल को उस शहर पर हमला किया है जो आबादी के लिहाज से तलवीव के बाद इस्राइल का दूसरा सबसे बड़ा शहर है ये है हाइफा हाइफा यानि इस्राइल की सबसे बड़ी बंदरगा हाइफा मतलब इसराइल का सबसे बड़ा अध्यों की गिलाका हाइफा मतलब डिफेंस इंडस्ट्री हाइफा मतलब इसराइल की अर्थ्रवस्ता की रीर क्या हाइफा पर हुआ हमला हिस्बुला का पेजर बंब वाले अटैक का बदला है क्या हाइफा को हिलाकर इसराइल को हिस्बुला ने सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है हिस्बुला ने इसराइल को उस अट्डे को टार्गेट बनाने का दावा किया है जहां से फाइटर जेट उड़कर लिबनान पर बंबारी कर रहे है इस बुल्ला ने अपना बड़ा टार्गेट इसराइल रमाद डेविड एरबेस को बनाया है ये एरबेस हाइफा से करीब 20 किलोमीटर दक्षिनपूर्व में है मैप पर देखिए यहां पर हाइफा है और यहां पर है इसराइल का बहुत ही खास और सीक्रेट रमाद एरबेस ये दोनों जगा लिबनान बॉर्डर से 70 से 80 किलोमीटर के दाएरे में है रमाद एरबेस पर इसराइल एरफोर्स के F-16 फाइटर जेट की 3 स्कौर्डरन तैनात है यानि 50 से ज़्यादा F-16 इसी एरबेस पर तैनात है रमाद एरबेस पर इसराइल की दो ड्रोन स्कौर्डरन भी है जिनके बदद से दक्षिणी लिबनान में बंबारी की जाती है इस एरबेस और आसपास के इलाके में हिजबुला ने 100 से ज्यादा रॉकेट दागे है कुछ रॉकेट हाइपा में करियाद वाइलिक इलाके में भी गिरे यहाँ पर लगी आग से आप अंदाजा लगाईए कि हिजबुला की फायर पावर इसराइल के लिए कितनी हानिकारक है हिजबुला का दावा है कि उसने फादी वन और फादी टू रॉकेट से हमला किया है यह ऐसा रॉकेट है जिसको पहली बार इस्तिमाल किया गया है फादी वन 220 मिलिमीटर वाले कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 80 किलोमीटर है जबकि फादी टू 302 मिलिमीटर कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 105 किलोमीटर बताई जा रही है फादी रॉकेट सीरिया के M302 रॉकेट की नकल बताय जा रहा है लेकिन ये बात सच है कि हमास के 7 अक्तूबर वाले हमले के बाद से ये हिजबुल्ला का सबसे बड़ा हमला है इस अटाक में इसराइल का कितना नुक्शान हुआ है इस पर नेतन याहू अभी खामोश है लेकिन तस्वीरे बता रही है कि हिजबुल्ला का हमला कितना खतरनाक था क्या हिजबुल्ला ने हाइफा पर हमला करके पेजर बंब वाले अटाक का बदला ले लिया है क्या हिजबुल्ला ने हाइफा को हिला कर इसराइल को सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस वक्त इसराइल में जैसे धारा 144 लागू है बाहर यानी सडक और बाजार में 10 लोगों के एक जगाए कट्टे होने पर पाबंदी लगी है जबकि घरों या किसी बिल्डिंग के अंदर 100 लोगों को एक जगा होने पर मना किया गया है हिजबुल्ला के हमलों के बाद उत्तर इसराइल में बहुत ज्यादा खौफ है गोलान की पहाड़ियों पर स्कूल बंद कर दिये गए है गलीली, हाइफा और बेतशीन इलाकों में स्कूल बंद करने का ओडर है जोलाई दोहजार चौबिस में इस ड्रों वीडियो को रिलीज करके हिजबुल्ला ने इसराइल को चौका दिया था तब हिजबुल्ला ने दावा किया था कि इसराइल के इंचिन जिलाके और उसके बड़े ठिकानों की तफसील उसके पास पहुँच चुकी है हिजबुल्ला ने इसराइल को डराने वाला वीडियो रिलेस किया तो नेतनियाहू की सरकार के हाथ पाउं फूल गए नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसराइल के ऊपर उड़ रहा है दस मिनट की इस फुटेज में ड्रोन इसराइल के कई शहरों पर उड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसराइल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तस्वीर खीच कर वापस लेबनान ले गया इसराइल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया ये ड्रोन उत्री इसराइल के किरियाच शमोना, नहरिया, सपर, कारमील, अफूला शहरों से लेकर इसराइल के हाइफा पोर्ट तक उड़ता हुआ दिखाया गया अब इसी ड्रोन पुटेज का इस्तिमाल करके हिस्बुल्ला ने इसराइल को काला रविवार वाला तौफ़ा दिया है याँग बता रही है कि हिस्बुल्ला ने जो वार्निंग दी थी वो वाकई बहुत खतरनाक थी दस मिनट के वीडियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जिसे देख कर नेतन याहू को मुसाद समय इसराइली सेना के हर कमांडर की मीटिंग बुलानी पड़ी हिस्बुल्ला के ड्रोन से हाइफा का पोर्ड भी रिकॉर्ड किया गया था इस वीडियो में इसराइली हत्यारों की कमपनी रफाइल का कॉम्पलिक्स भी फिल्माया गया था मिसाइल के गुदाम, एर डिफेंस सिस्टम, पंडुबी कमांड सेंटर से लेकर कैई अड़े रिकॉर्ड किये गए इस वक्त इसराइल लिबनान बॉर्डर के करीब कैई लाके खाली हो चुके है लिबनान के बॉर्डर के आसपास 60 किलोमीटर के दायरे में 30,000 की आबादी अपना घर छोड़ कर जा चुकी है लेकिन दहशत इसराइल में भी है, उसके किरियाच शमोना जैसे शहर खाली पड़े है एक लाक से ज्यादा लोग दक्षन इसराइल की तरफ पूट कर चुके है हाइफा जैसे शहर में भी डर पसरा हुआ है अब हाइफा और आसपास हुए रॉकेट अटैक ने युद्ध का तापमान बढ़ा दिया है इसराइल और हिजबुल्ला का अगोशित युद्ध अब घजा पर बंबारी जैसा खतरनाक होता जा रहा है बारवे महीने में इसराइल पर रॉकेट बाजी और लिबनान पर बॉम्बिंग से हालात ऐसे हैं कि शायद कोई दिन गुजरता हो दोनों में इसे एक पक्ष हमला नहीं करता है इसराइल और हिजबुल्ला के अगोशित युद्ध में अब तक इसराइल के 26 नागरिक और 22 सैनिक हिजबुल्ला के हमलों में मारे गए हैं जबकि नसरल्ला के 502 लड़ा के अब तक मारे जा चुके हैं ये लिबनान के मिलिशिया को बड़ा जटका है इसलिए नसरल्ला और हिजबुल्ला धूनों आगबुला है पेजर बम वाले सीरियल ब्लास्ट के बाद हिजबुल्ला बड़ा बतला लेना चाहता है लिबनान और इसराइल के बीच ताजा हमलों के बाद युद्ध पक्का माना जा रहा है क्योंकि हिजबुल्ला के टार्गेट पर अब इसराइल के ऐसे ऐसे मिलिटरी बेस हैं जिसकी नेतन याहू को उम्मीद भी नहीं थी